तो NAMASKAR dosto, स्वागत है आप सभी का हमारे jobgar STUDY channel में। तो दोस्तों आप सभी के लिए मैं यहाँ पे हिंदी की वीडियोस लेकर के आना स्टार्ट कर दिया हूँ। इस वीडियो से हम हिंदी की आपकी ये वीडियो हमारे फिजिक्स से रिलेटेड है, ठीक है। फिजिक्स के टॉप 50 प्लस क्वेश्चन है जो कि आपके आने वाले एग्जाम आरआरबी ग्रुप डी में पाँच क्वेश्चन इसके अंदर से फिक्स है फ्रेंड, ये आप लिख के ले लीजिए। और फ्रेंड अगर आपको हमारे हिंदी हिंदी ट्यूटोरियल अगर जो आपको पसंद आता है तो आप कमेंट करके बताइएगा, तब हम इस पे और हिंदी पे आपको बताते जाएंगे। साथ ही साथ हम सेम यही क्वेश्चन के इंग्लिश वर्जन भी लाएंगे जिसमें हम आपको इंग्लिश पे सारे यहाँ पे बताएंगे। तो फ्रेंड आप कमेंट करके बताइएगा कि आपको हिंदी में चाहिए या इंग्लिश में, जिस किसी कैंडिडेट को जिस तरह से चाहिए वो अपने उस आधार पे अपने देखें। हमारे चैनल में आपको हर चीज़ मिल जाएगा, ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड इस वीडियो में मैंने 50 प्लस फिजिक्स के क्वेश्चन लिए जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप अगर जो इसे तैयारी कर लेते हो इस 50 क्वेश्चन को तो आपके एग्जाम में 3 से 4 क्वेश्चन आप जरूर देखेंगे, चाहे वो आप आरआरबी ग्रुप डी के एग्जाम देने चाहे, एलपी की सेकंड पार्ट देने चाहे, या फिर आरपीएफ एसआई कांस्टेबल की जो आने वाली उसकी दे, या फिर बाकी सारे स्टेट लेवल के एग्जाम या फिर एसएससी में भी आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है फ्रेंड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का हमारा वीडियो। तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है, सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है, यानी कि सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण किस तरह से होता है, तो ये होता है नाभिकीय सं-, संलयन द्वारा, ठीक है। अगला सवाल हमारे पास है, सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है, सूर्य की ऊर्जा किस तरह से उत्पन्न होती है, तो वो होते हैं न्यूक्लियर फिजन, यानी कि यानी कि नाभिकीय संलयन द्वारा। अगला, अगला सवाल हमारे पास है, हम देखते हैं हम अपना अगला सवाल, ठीक है। अगला सवाल है, जब हम रबर के गद्दे वाले सीट पर बैठते हैं या गद्दे पर लेटते हैं तो उसके आकार परिवर्तित हो जाती है, ऐसे पदार्थ की ऐसे पदार्थ में पाया जाता है। यानी कि आप सभी को आपने देखा हो कि आप गद्दे पे बैठते हैं तो आप गद्दे पे सोते हैं तो वो नीचे धंस जाती है, बट आप उससे उठ जाते हो तो वो वापस गद्दा ऊपर आ जाता है। तो ऐसा किस लिए होता है, किसके कारण होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसमें स्थितिज ऊर्जा होती है, ठीक है, स्थितिज ऊर्जा होती है इसके अंदर, ठीक है, स्थितिज, स्थितिज ऊर्जा होती है इसके अंदर, यानी कि पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है फ्रेंड, पोटेंशियल एनर्जी यानी कि स्थितिज ऊर्जा। अगला सवाल हम यहाँ पे देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने गति ऊर्जा, किसमें गति ऊर-, ग-, गतिज ऊर्जा नहीं है, ठीक है। दिए गए ऑप्शन में से गतिज ऊर्जा किसमें नहीं है, तो ये है खींचा हुआ धनुष में। खींचा हुआ जो धनुष खींचाता है उसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी यानी कि गतिज ऊर्जा नहीं होती है, ठीक है फ्रेंड। इसके अंदर गतिज सॉरी काइनेटिक एनर्जी नहीं होती है, गतिज ऊर्जा, क्योंकि ये पोटेंशियल है। जैसे कि किसी चीज़ को खींच रहे हैं पीछे की तरफ तो उसके अंदर एनर्जी स्टोर्ड हो गई है, जब उसे छोड़ेंगे तभी वो धनुष, धनुष आगे जाएगी, यानी कि उसकी जो बाण है बाण आगे तभी जाएगी, ठीक है फ्रेंड। तो इसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी है, ना कि काइनेटिक एनर्जी, यानी कि गतिज ऊर्जा इसके अंदर नहीं है। अगला सवाल हम देखते हैं यहाँ पे, जब एक चल, देखिए, जब एक चल वस्तु की गति दुगनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा में क्या प्रभाव पड़ता है? यानी कि किसी, देखिए, किसी व्यक्ति की चल, किसी वस्तु, देखिए, किसी वस्तु की चल की गति दुगनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा में क्या प्रभाव पड़ता है? तो उसकी गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाती है, यानी कि चार गुना हो जाती है। ठीक है, चौगुनी हो जाती है। अगला सवाल हम यहाँ पे देखते हैं। स्वचालित वाहन में द्रव चालित ब्रेकों का इस्तेमाल, देखिए, इस्तेमाल वस्तुत किस नियम की, किस नियम की सीधा अनुप्रयोग है? ठीक है फ्रेंड, इस पे ये कहा गया, देखिए, यानी कि आपको पता है ये द्रव चालित ब्रेकों यानी कि हाइड्रोलिक लिफ्ट जो होते हैं वो किसमें, किसके अनु, अनु अनुप्रयोग है, ठीक है, किसके अनुप्रयोग, सीधा अनुप्रयोग करता है, तो यह है हमारा ऑप्शन है, यानी कि पास्कल लॉ की, पास्कल लॉ के ऊपर ये डिपेंड करता है, पास्कल लॉ के ऊपर ये स्थित है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, कोई साइकिल सवार किसी मोड़ में घूमता है तो वह, देखिए कोई व्यक्ति का जो साइकिल चलाता है तो किसी मोड़ में जब वो घूमता है तो वो अंदर की ओर झुकता है, जैसे कि आपको पता है वो अंदर की ओर झुकता है। सपोज यहाँ पे एक व्यक्ति है, इसे हम सेंटर ऑफ सेंटर मान लेते हैं और ये रास्ता है, ठीक है। कोई साइकिल यहाँ पे चला रहा है, स्ट्रेट पे चलाएगा तो वो स्ट्रेट ही चलेगा, बट वो जब घुमाव घुमावन रास्ता पे जाता है तो वो झुक जाता है, अंदर की तरफ वो झुक जाता है। यही इस क्वेश्चन में बताया गया है। देखते हैं हम अपना अगला सवाल। अगला सवाल में हमें पूछा गया है, जब दूध का प्रबल ढंग से मथा जाता है, ठीक है, जब दूध को प्रबल ढंग से मथा जाता है तो उसमें से क्रीम किस कारण से अलग हो जाती है? जब दूध को काफ़ी मथा जाता है तो उसमें से जो क्रीम अलग हो जाती है, उसमें से जो मक्खन अलग हो जाती है, वो किसके कारण अलग हो जाती है? तो वो हो जाती है अपकेंद्र बल के कारण, यानी कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। ठीक है फ्रेंड, अपकेंद्र बल के कारण दूध में से क्रीम बाहर हो जाती है। ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, ये आपके एग्जाम में ज़रूर आएगी, आप ये लिख करके ले लीजिए मुझसे। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन जो है यही एग्जाम में पूछे जाते हैं, इससे बाहर आपकी नहीं आएगी। आप ये पचास प्लस क्वेश्चन देख लोगे तो आपके एग्जाम में ज़रूर इससे क्वेश्चन लड़ने वाली है। ठीक है फ्रेंड, और आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा वीडियो कैसा लग रहा है, क्योंकि हम हम यहाँ पे पहली बार हिंदी की वीडियो बना रहे हैं, नहीं तो हम इंग्लिश की वीडियो बनाते हैं, बट आप लोगों को हिंदी की भी ज़रूरत हो सकती है, इसलिए मैंने हिंदी पे बनाया। आप कमेंट करके बताइएगा कि आपको हिंदी पे हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है या नहीं लग रहा है। ठीक है फ्रेंड, और पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हम आपके लिए और भी हिंदी के वीडियोस लेकर के आएँ। अगला यहाँ पे है, देखिए, वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है। देखिए वॉशिंग मशीन जो होती है जिसमें कपड़ा डाल करके हम कपड़ा धोते हैं, वॉशिंग मशीन, वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत क्या है? तो देखिए ये भी सेम है, ये भी अपकेंद्र बल के ऊपर काम करता है। यहाँ पे कपड़े हैं, कपड़े हैं, ठीक है, ये कपड़े को अंदर की तरफ नहीं खींचता, ये बाहर की तरफ फेंकते हैं कपड़े को, इस तरह से कपड़े को पूरा बाहर की तरफ फेंकते हैं, ये पूरा निचोड़ जाता है कपड़ा, उसके बाद यहाँ पे कपड़ा धुल जाता है। तो यह वॉशिंग मशीन का सिद्धांत है अपकेंद्र, ठीक है, अपकेंद्रन यानी कि सेंट्रीफ्यूगल। अगला यहाँ पे दिखाया गया है निम्नलिखित में से क्या रैखिक बल के संरक्षण के आधार पर कार्य करता है। इसमें दिया गया है देखिए रैखिक रैखिक बल के संरक्षण के आधार पर कार्य कौन करता है, तो यह है जेट, ठीक है। अगला हम देखते हैं भूस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल होता है। देखिए भूस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल होता है 24 घंटे, ठीक है, यानी कि यह है स्टेशनरी, ठीक है, जियो स्टेशनरी, जियो स्टेशनरी उपग्रह का आवर्तकाल होता है 24 घंटा, ठीक है। अगला सवाल हम यहाँ पे देखते हैं, एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष, ठीक है, प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम हो जाता है। एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम हो जाता है जब लिफ्ट जा रही हो। ऐसा कब होता है? जब आप लिफ्ट में जा रहे हो तो आपकी जो वेट होती है, आपको ऐसा प्रभाव होता है कि आपकी वेट लिफ्ट, आपकी वेट कम आपको महसूस हो रही है, ठीक है, यानी कि आपकी वेट कब घट जाती है? जब लिफ्ट से आप नीचे आते हैं तो आपको लगता है कि आपकी वेट कम हो गई है, ठीक है। लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम हो जाता है जब लिफ्ट नीचे की ओर जा रही हो, तो आंसर इसका ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, किसी सरल लोक, किसी सरल लोकल की लंबाई, ठीक है, किसी सरल लोकल की लंबाई चार परसेंट बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल दो परसेंट बढ़ जाएगा, ठीक है फ्रेंड। ये देखिए इसे याद करने की ट्रिक ये है कि जितने परसेंट वो बढ़ जा रही है उसकी हाफ आप कर दीजिए, वो हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। किसी सरल लोकल, किसी सरल लोकल की लंबाई चार परसेंट बढ़ा दी जाए तो उसकी आवर्तकाल दो परसेंट बढ़ जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले, अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें पूछा गया है यदि लोलक की लंबाई चार गुनी कर दी जाए, यानी यानी अगर लोलक की लंबाई चार गुनी कर दी जाए तो लोलक के झूलने का समय क्या होगा? लोलक मतलब समझ रहे हैं कि पेंडुलम में जो ये मेटल लगा रहता है उसे हम लोलक कह रहे हैं। अगर जो इसकी साइज अगर जो बताया जा रहा है इसकी साइज अगर जो बड़ा कर दिया जाए, ठीक है, यानी कि दुगना कर दिया जाए इसकी साइज, तो उसके झूलने की समय पे क्या प्रभाव पड़ेगा? तो वो हो जाएगा दुगना बढ़ जाएगा। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि आपको पता होगा कि इसकी वेट जितने ज़्यादा बढ़ेगी, ये जितने ऊपर जाएगी उतने ही स्पीड से और आएगी, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि दुगना हो जाएगा उसके झूलने की समय, ठीक है, टाइम पीरियड बढ़ जाएगी। अगला क्वेश्चन हमारा, पेंडुलम का चंद्रमा पर ले जाने पर उसकी समय अवधि, ठीक है। देखिए पेंडुलम को अगर जो हम चंद्रमा पर ले जाएंगे तो उसकी समय अवधि में क्या प्रभाव पड़ेगा? तो उसकी समय अवधि बढ़ जाएगी, बढ़ेगी, ठीक है। देखते हैं हम अपना अगला सवाल, हुक की सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके संबंधित है? हुक जो है, ठीक है, हुक जो है उनकी सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके संबंधित है? तो ये है प्रत्यास्था से, ठीक है, प्रत्यास्था से। अगला हम देखते हैं, बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है एग्जाम के लिए ये जो अभी मैं हम बता रहे हैं, ठीक है, ये वाला तो आपके एग्जाम में जरूर आएगा। साबुन द्वारा निर्मलन का क्या सिद्धांत है? देखिए साबुन द्वारा जो निर्मलन होता है उसके बीच में क्या सिद्धांत है? तो वो है पृष्ठ तनाव यानी कि सरफेस टेंशन, ठीक है। अगला हम यहाँ पे देखते हैं, वर्षा की बूंद का आकार, वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किसके कारण हो जाता है? तो ये भी होता है पृष्ठ तनाव के कारण। इसके बाद हमारा अगला सवाल है, एक द्रव, एक, एक द्रव बूंद गोलियां आकार धारण कर लेती है। एक द्रव बूंद, देखिए कोई भी बूंद गोली का आकार क्यों धारण कर लेती है? क्योंकि इसके अंदर पृष्ठ तनाव होती है। पृष्ठ तनाव, पृष्ठ तनाव के कारण यानी कि सरफेस टेंशन के कारण कोई भी बूंद गोल हो जाती है। बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पानी से निकलने पर, ठीक है, पानी से निकलने, निकालने पर सेविंग ब्रश के बाल आपस में चिपक जाते हैं, इसका कारण क्या है? आपको पता हो जब आप सेविंग किया जाता है उसके बाद उसकी जो सेविंग किट जो ये ऐसा करके ब्रश जो रहती है, इसमें जो ब्रश लगा रहता है, जब इसे हम धो देते हैं तो एकत्रित हो जाता है, यानी कि एक दूसरे से चिपक जाता है। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसके बीच में सरफेस टेंशन वर्क करता है, यानी कि इसके बीच क्या काम करता है, पृष्ठ तनाव, पृष्ठ तनाव इसके बीच काम करता है, इसलिए ऐसा हो जाता है। अगला सवाल हम देखते हैं, स्थित गति से जा रही खुली कार में बैठा एक बालक गेंद को हवा में सीधे ऊपर फेंकता है तो गेंद गिरती है। इस पे यह पूछा गया कि एक बालक, एक कार है, ठीक है फ्रेंड, एक कार है, एक कार है, इसके पीछे में खुला हुआ है, ठीक है, इसमें एक बालक बैठा हुआ है, एक गेंद को वो अपवर्ड फेंकता है, ऊपर की तरफ फेंकता है, तो कुछ देर के बाद तो उस गेंद, वो गेंद कहाँ गिरेगी, वो गेंद यहाँ गिरेगी क्योंकि गाड़ी आगे की तरफ कुछ स्पीड से जा रही, ज़्यादा स्पीड से नहीं, ठीक है, तो गेंद आगे जाएगी या कहाँ जाएगी, ये आपसे पूछा जाएगा। तो दोस्तों इसका आंसर ये है कि गेंद को अगर जो ऊपर फेंकेगा तो गेंद में कोई तरह की चेंजेस नहीं आएगी, ये गेंद सीधे उसके हाथ में ही गिरेगी, तो उसके हाथ में ये गिरेगी, क्योंकि आप ये एक फिजिकल है, ये एक प्रैक्टिकल चीज़ है, आप इसे करके देख सकते हैं, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, कपूर के कपूर के छोटे छोटे टुकड़े जल जल की सतह पर क्यों नाचते हैं। देखिए इसमें कहा गया है कपूर, ठीक है, कपूर के छोटे छोटे टुकड़े जल की सतह पर क्यों चलते हैं। जैसे कि ये जल है, ठीक है, इसमें आप कपूर ले लीजिए या फिर आप कोई भी ऑयल ले लीजिए, आप अगर जो यहाँ पे वाटर लिए हुए हैं, ठीक है, वाटर जो आप लिए हैं यानी कि पानी लिए हुए हैं, तो इसमें उस ऊपर तैरने लगती है, ठीक है। ये हम इंग्लिश वाले में भी बता रखे हैं, हम इंग्लिश फिर से बताएंगे, उसमें भी आपको, आप अगर जो इंग्लिश देखना चाहते हैं तो इंग्लिश भी देख सकते हैं, आप अपने दोस्तों को ज़रूर ये बात बताइएगा, ठीक है। तो जो ऑयल होती है वो पानी पे तैरने लगती है, ऐसा क्यों होता है, ऑयल पानी के साथ क्यों नहीं मिलती है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसके पीछे पृष्ठ तनाव के कारण, सरफेस टेंशन के कारण तेल जो होती है वो ऊपर उड़ने लगती है, यानी कि ऊपर तैरने लगती है, ठीक है। अगला सवाल हमारे पास यहाँ पे आया, जब शुद्ध जल में, ठीक है, डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव में क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है। जब जल के अंदर डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव क्या होता है, पृष्ठ तनाव घट जाता है, ठीक है, सरफेस टेंशन उसकी घट जाती है जल की। अगला हम यहाँ पे देखते हैं, साबुन को जल में घोलने पर पृष्ठ तनाव क्या होता है, ये घट जाता है। सेम में साबुन डालिए या फिर आप डिटर्जेंट डालिए जिसे सर्फ कहते हैं, ठीक है, तो उसकी पृष्ठ तनाव घट जाती है। अगला सवाल देखते हैं, यदि ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम अगला सवाल यहाँ पे ले रहे हैं, ठीक है, यदि केश नली का व्यास दुगना कर दिया जाए तो उसके चलने वाले, उसके चढ़ने वाले जल, चढ़ने वाले जल सतह की ऊंचाई पे क्या प्रभाव पड़ेगा, तो इसकी ऊंचाई आधी रह जाता है, ठीक है, इसका ऊंचाई आधा रह जाता है। अगर जो हम ज़्यादा फास्ट जा रहे हैं तो आप वीडियो को पॉज करके बैक करके भी देखते रहेगा, जिससे आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है फ्रेंड। देखिए अब बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए तो दोस्तों अगर जो आपको अभी तक किसी तरह की दिक्कतें आ रहे हैं तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा हमें, हम आपकी मदद ज़रूर करेंगे, ठीक है। देखिए अगला सवाल यहाँ पे दिया गया है, इसकी इकाई क्या होती है, ठीक है, सॉरी ये यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे दिया गया है श्यानता, ठीक है, श्यानता का इकाई क्या होती है, तो इसका इकाई होती है पास्कल। काफ़ी आसान सा सवाल था। अगला है लेप की बत्ती, ठीक है, लेप की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर उठता है? तो देखिए आप दिया जलाते होंगे उसमें बत्ती ऊपर लगाई रहती है, लेकिन तेल तो नीचे रहती है, लेकिन भी बत्ती तेल किसके कारण खींच लेता है, ये पूछा गया आपके सवाल में। तो ये होता है कैसे की घटना के कारण, ठीक है, कैसे की घटना के कारण ये होता है। देखते हैं हम अपना अगला सवाल। पानी में लोहे की सुई डूब जाती है लेकिन जहाज तैरते रहता है, यह किस सिद्धांत पर बेस्ड है, यानी कि किस सिद्धांत पर यह काम करता है, आधारित है। पानी के, जैसे कि आपने देखा होगा कि पानी में अगर जब आप सुई डालते हैं, सुई जबकि इतनी हल्की होती है पर भी वो पानी में सतह में डूब जाती है, ऊपर नहीं रहती है, लेकिन बोट इतनी विशाल विशाल बोट होती है वो पानी में तैरती है, ऐसा क्यों होता है, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है। तो देखिए काफ़ी आसान सा है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि देखिए इसके कारण होता है, आर्किमिडीज प्रिंसिपल के कारण, आर्किमिडीज का सिद्धांत, ठीक है, आर्किमिडीज सिद्धांत में यही बताया जाए है, जो बताया जाता है फ्लोटिंग और बायोएंसी के कारण, ठीक है, यानी कि पलवन की नियम के कारण, ठीक है, पलवन जिसे कहते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, सेम उसी से रिलेटेड है, इसके बाद आप समझ जाएंगे। अगला पूछा जा रहा है आर्किमिडीज का नियम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? आर्किमिडीज प्रिंसिपल क्या बतलाता है? तो ये बतलाता है पलवन का नियम, ठीक है, पलवन का नियम ये बताता है। अगला सवाल हमारे पास है उत, उत्पलक, उत्प्लवकता के संबंधित वैज्ञानिक हैं, ठीक है, उत्प्लवकता, यही जो हमने प्लवन की बात की है उससे ही ये रिलेटेड है, उत्प्लवकता, ठीक है, उत्प्लव, उत्प्लवकता से संबंधित वैज्ञानिक है। तो यही है आर्किमिडीज प्रिंसिपल जिन्होंने दिया आर्किमिडीज, इसके आंसर होंगे, ठीक है। अगला सवाल हमारे पास है, कोई भी नाव डूब जाएगी यदि वह पानी हटाती है आयतन के बराबर, ठीक है, आयतन के बराबर, काफ़ी आसान सवाल है। अगला है हमारे पास, महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज किस देश से संबंधित है, ठीक है, महान आर्किमिडीज जो है वो किस देश से संबंधित है। वैसे तो आपको किस देश से संबंधित देश नहीं पूछा जाता, बस उसके इन्वेंशन के बारे में पूछा जाता है, बट ये जो आर्किमिडीज है ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, ठीक है, हमारे साइंस में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, इसलिए इनका कभी-कभी पूछ दिया जाता है, इसलिए ये थे ग्रीस से, ठीक है।
आपको इतना टेंशन नहीं लेनी है, बस इतना याद रख लीजिए, इससे ज़्यादा आपको बाकी सारे के देशों की याद, नाम याद रखने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों आप अगर जो नहीं देखे हैं तो आप इन्वेंशन एंड डिस्कवरी वाला वीडियो देख लीजिए, वो इंग्लिश में ही है लेकिन भी आपको समझ में समझ में आ जाएगा, क्योंकि बस नाम ही है, आपको नाम में हिंदी इंग्लिश कुछ नहीं होता है, ठीक है। बताया तो मैंने वैसे हिंदी में ही, बस लिखा हुआ है अंग्रेजी में, ठीक है, आपको परेशानी नहीं होगी। आप इन्वेंशन एंड डिस्कवरी वाला जरूर देख लीजिएगा हमारे प्लेलिस्ट में जा करके, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पानी की, देखिए पानी की बूंदों का तेली पृष्ठ तेली पृष्ठ पर न चिपकने का कारण, ठीक है, इसका कारण ये होता है कि देखिए आसंजक बल का अभाव, ठीक है, आसंजक बल का अभाव के कारण ऐसा होता है। अगला है तुल्यकारी तुल्यकारी उपग्रह घूमता है पृथ्वी के गिर्द, ठीक है, तुल्यकारी तुल्यकारी उपग्रह घूमता है पृथ्वी के गिर्द, देखिए कहाँ से कहाँ, पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमता है तुल्यकारी, ठीक है। अगला सवाल हम यहाँ पे देखते हैं, पानी के एक ग्लास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तो पानी के स्तर पर क्या प्रभाव होगा। देखिए एक एक सपोज ये एक ग्लास है, ठीक है, इस ग्लास में एक बर्फ की टुकड़ी रखी हुई है, एक बर्फ का टुकड़ा रखा हुआ है। आपसे पूछा ये जा रहा है कि अगर जो ये बर्फ का टुकड़ा पिघल जाएगा तो पानी की जो डेंसिटी है, ठीक है, पानी की जो स्तर है, पानी के स्तर में क्या प्रभाव पड़ेगा। तो दोस्तों काफ़ी आसान से सवाल है, पानी के स्तर पर किसी तरह के प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि आइस जो होती है वो वेपराइज हो जाती है, ऑक्सीडाइज हो जाती है, ठीक है, वेपराइज हो जाती है ये आसानी से हवा में, ठीक है, ऑक्सीडाइज हो जाती है आसानी से हवा में, जिसके कारण उतना ही रहेगा इसका स्तर में किसी तरह की प्रभाव नहीं पड़ेगी, सेम वही रहेगा डेंसिटीज की, ठीक है। अगला सवाल हमारे पास यहाँ पे है, देखिए भारहीनता की अवस्था में एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार हो जाएगा। देखिए भारहीनता की अवस्था में एक मोमबत्ती की गोला जो है, आग की ज्वाला जो रहेगी, उसकी आकार में क्या प्रभाव पड़ेगा, तो उसके आकार में किसी तरह की प्रभाव नहीं पड़ेगा, वो वही रहेगा, ठीक है। अगला है गुरुत्वाकर्षण से संबंधित नियम का प्रतिपादन किसने किया। देखिए गुरुत्वाकर्षण यानी कि जिसे ग्रेविटेशन कहा जाता है, गुरुत्वाकर्षण के बारे में किसने बताया था, तो वो बताया था न्यूटन साहब ने, ठीक है। अगर आप हमारा वीडियो देख रहे होंगे देख रहे होंगे इंग्लिश वाला, तो आप उसमें ज़रूर ये हमारा देखे होंगे, क्योंकि हमने इसके बारे में बताया है जस्ट एक दिन पहले ही। देखिए अगला क्वेश्चन हम यहाँ पे देख रहे हैं, पास्कल इकाई है, पास्कल किस चीज़ की इकाई है, तो वो है दाब की इकाई, यानी कि दाब का मतलब है स्ट्रेस, ठीक है।
स्ट्रेस का स्ट्रेस। अगला है हमारे पास क्यूसेक। क्यूसेक से क्या मापा जाता है? क्यूसेक से क्या मापा जाता है? तो इससे मापा जाता है जल का बहाव। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। तो देखिए अगला सवाल हम यहाँ पे लेते हैं आपके पास, निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक प्रत्यास्थ है? ठीक है, प्रत्यास्थ कौन सा है सबसे अधिक? तो वो है स्टील ही। प्रत्यास्थ यानी कि इलास्टिसिटी, ठीक है, यानी कि किसे हम कितने ज़्यादा फैला सकते हैं, किसे कितने ज़्यादा हम लमार सकते हैं, किसे कितने ज़्यादा खींच सकते हैं, तो वो है स्टील, ठीक है, स्टील है दोस्तों। अगला है घड़ी के स्प्रिंग, ठीक है, घड़ी के स्प्रिंग में भंडारित ऊर्जा। घड़ी के जो स्प्रिंग होते हैं या फिर किसी भी स्प्रिंग में भंडारित ऊर्जा यानी कि स्टोर्ड जो एनर्जी है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं स्थितिज ऊर्जा यानी कि पोटेंशियल एनर्जी। स्थितिज ऊर्जा कहते हैं घड़ी के जो स्प्रिंग या फिर किसी भी स्प्रिंग के अंदर भंडारित ऊर्जा को स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। अगला है न्यूटन मीटर माध्यक है, ठीक है, न्यूटन मीटर किस चीज़ की यूनिट है यानी कि किस चीज़ का मात्रक है? तो यह है ऊर्जा का यानी कि एनर्जी का, जैसे कि हम आपको बता दें एनर्जी, ठीक है, एनर्जी का है न्यूटन मीटर। क्योंकि देखिए वर्क डन की हम बात करते हैं तो ये होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। तो वर्क डन भी एक तरह की एनर्जी आपको पता है। तो देखिए न्यूटन मीटर फोर्स का होगा न्यूटन, डिस्टेंस का होगा मीटर, तो न्यूटन मीटर किस चीज़ की हुई? ये हुई ऊर्जा की। वर्क डन एक तरह का एनर्जी है, आपको पता होगा ये, ठीक है। अगला हम यहाँ पे देखते हैं दूध से क्रीम निकाल लेने पे, देखिए दूध से जब क्रीम निकाल लेने पे दूध पे क्या प्रभाव पड़ेगा? तो देखिए दूध से क्रीम निकाल लेने पर दूध का, दूध का घनत्व बढ़ जाएगा, ठीक है, दूध का घन घनत्व घनत्व बढ़ जाएगा। अगला है इस्पात, इस्पात के गोले में, उस इस्पात के गोले में पदार्थ की मात्रा उसका क्या होता है, ठीक है। इस पे इस सवाल पे आपको काफ़ी आसान से सवाल है, इस पे आपको पूछा गया है इस्पात के, इस्पात के गोले में पदार्थ की मात्रा उसका क्या होता है? तो उसका द्रव्यमान होता है, ठीक है, द्रव्यमान, द्रव्यमान होता है। अगला सवाल हमारे पास है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर गुरुत्वाकर्षण का मान सर्वाधिक होगा? ठीक है, निम्नलिखित दिए गए में से गुरुत्वाकर्षण यानी कि ग्रेविटेशन का मान सबसे ज़्यादा कब होगा, यानी कि सर्व सर्वाधिक कब होगा? तो वो तब होगा जब अंटार्कटिका के कैंप में, अंटार्कटिका में सबसे ज़्यादा गुरुत्वाकर्षण होगा, ठीक है फ्रेंड। अगला यहाँ पे बताया गया है द्रव चालित ब्रेक किसके नियम पर कार्य करता है? द्रव चालित, देखिए द्रव चालित ब्रेक क्या होता है। द्रव चालित ब्रेक दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप डेली इस चीज़ पे सफ़र करते होंगे, अगर जो आप नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं, जो ट्रेन जो होती है, ठीक है, ट्रेन जो होती है, ट्रेन जो दोस्तों आप डेली जो ट्रेन में जो जाते हैं, ट्रेन के अंदर जो ब्रेकिंग सिस्टम होता है उसे द्रव चालित ब्रेक ही कहा जाता है। उसके अंदर जो ब्रेकिंग सिस्टम होता है वो द्रव चालित ब्रेक होता है, यानी कि हाइड्रोलिक ब्रेक, ठीक है। तो यह पास्कल, ये पास्कल जी ने हमें ये बताया था द्रवचालित ब्रेक के बारे में, द्रवचालित के बारे में, हाइड्रोलिक के बारे में, पास्कल नियम के ऊपर ये बेस्ड है, ठीक है। इसका आंसर पास्कल हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से किसकी इकाई न्यूटन मीटर नहीं है? इसमें आपको ये पूछा गया है किसकी इकाई न्यूटन मीटर नहीं है। जैसे कि आपको पता है न्यूटन मीटर एनर्जी की होती है, तो देखिए यहाँ पे गतिज ऊर्जा इसकी तो होगी, ऊर्जा की भी होगी, कार्य की भी होगी, वर्क डन, जिसके मैंने आपको इससे पहले वाला क्वेश्चन में बताया था, work done is equal to force into displacement मैंने आपको बताया था, यानी कि कार्य, कार्य बल गुना जो इसकी डिस्टेंस होती है वो, ठीक है, ये आपको बताया गया था। तो देखिए निम्नलिखित में से आपको पूछा गया किसका मान, किसका इकाई यानी कि यूनिट किसकी न्यूटन मीटर नहीं होगा, न्यूटन मीटर नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पे बच गया बल, बल यानी कि फोर्स, तो फोर्स का देखिए क्या होगा, फोर्स की फार्मूला होती है मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक है। तो मास का हो जाएगा केजी और एक्सेलरेशन का होगा मीटर पर सेकंड। तो देखिए ये न्यूटन मीटर तो नहीं हुआ, केजी मीटर पर सेकंड हुआ, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि बल। अगला सवाल हम देखते हैं, देखिए बर्नौली का सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके संरक्षण का प्रथन है, ठीक है, प्रथन है। आपको पूछा गया है बर्नौली का सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके परिरक्षण, किसके संरक्षण का पृथकथन है, सॉरी प्रथन है। यह है ऊर्जा, काफी आसान है। अगला है किसी वस्तु का भार उस समय न्यूनतम होता है जब उसे रखा जाता है, यानी कि कहाँ रखा जाता है तो उस वस्तु का न्यूनतम होता है, यानी कि भार उस समय न्यूनतम होता है। न्यूनतम हो, कब होता है तो ये होता है पृथ्वी के केंद्र पर जब किसी भी वस्तु को रखा जाएगा तो उसकी समय न्यूनतम होता है, ठीक है। अगला सवाल हमारे पास है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किसने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि वस्तु, देखिए वस्तुएं पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती है। देखिए दोस्तों, देखिए काफ़ी सारे इन्वेंशन और डिस्कवरी इस तरह से हैं जिसमें काफ़ी सारे विवादें हैं, ठीक है फ्रेंड, काफ़ी सारे विवादें हैं।
तो उसमें से एक है हमारा जो एरोप्लेन की जो इन्वेंशन हुई थी वो हमारे भारतीय वैज्ञानिक वैज्ञानिकों ने ही किया था, बट वो अंग्रेज ले गए, यानी कि राइट ब्रदर्स ले गए। तो देखिए इसमें एक और आपको पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसने न्यूटन से पूर्व यानी कि न्यूटन से पहले ही ये बता दिया था कि जितने सारे वस्तुएं हैं वो पृथ्वी की तरफ गुरुत्वाकर्षित होते हैं, यानी कि ग्रेविटेट होते हैं, ठीक है। तो ये ये साइंटिस्ट का नाम था जो कि हमारे भारतीय, जिनका नाम था ब्रह्मगुप्त, ठीक है। ब्रह्मगुप्त ने यह पहले ही बता दिया था। अगला सवाल है हमारा, यदि एक पेंडुलम से दोलन करने वाली घड़ी को पृथ्वी के पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाए तो घड़ी होगी, यानी कि घड़ी में क्या बदलाव आएगा, ठीक है, ठीक है, घड़ी होगी, आपको ये पूछा गया तो ये सुस्त पड़ जाएगी, ठीक है, सुस्त पड़ जाएगी। तो फ्रेंड यही था हमारे आज के वीडियो में 50 प्लस क्वेश्चन हमने यहाँ पे सॉल्व किया। उम्मीद है आपको पसंद आएगा, और पसंद आया तो आप लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलेगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपने बाकी सारे दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा फैलाइए इस क्वेश्चन को, और आप पढ़े ज़्यादा मेहनत से आपकी ग्रुप डी जरूर पार लग जाएगी, ठीक है। हमारे इस जो चैनल पे हम ग्रुप डी की एक नई प्लेलिस्ट खोले हैं जिसमें हमने आपको ये बताया, लाइव सेशन हम वहाँ पे चलाते हैं जिसमें हमने बताया है ग्रुप डी कर लो मुट्ठी में, कर लो ग्रुप डी मुट्ठी में, ये हमारा स्लोगन है, ठीक है। ये हमारा यहाँ पे इडियम्स है, हम इसके बारे में यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है फ्रेंड। तो आपको अगर जो हमारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलेगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेगा, ठीक है। और अगर आपको हिंदी में और वीडियो चाहिए तो आप ज़रूर हमें कमेंट करके बताइएगा, ठीक है फ्रेंड। तो मिलते हैं हम अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको आपकी परीक्षा के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप अच्छे से परीक्षा दीजिएगा, ठीक है, ऑल द बेस्ट. चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।